श्री गनेशा या नमाहा नमश्कार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारे दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करत जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रमा आपक अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुरालपक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिथी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए नए जरिये भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते है और वो बिजनेस पार्टनर शीप में है तो वहाँ भी आपक व्रगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वज़े से आपके डेली की इनकम भी बढ़ेगी अगर पर्सनल लाइप के बात करते हैं लव लाइप के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइप और बहतर बनने वाली है नए कदम आगे बढ़ाने के लिए, पुरानी तकरार मिटाने के लिए और नए रिष्टे बनाने के लिए हर तरह से ये समय आप के लिए अच्छा रहेगा। घर परिवार में खुश्णमा माहोल रहेगा, मैरिड लाइक भी इस समय में बहतरीन रहेगी। अपने परिवार को खुश करे और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय दे। ये वक्त कही घूमने फिरने के लिए एंजॉय करने के लिए काप ही अच्छा रहेगा। यात्राय करने के लिए भी समय हर तरह से अनुगूल है। अगर स्टूडंट्स की बात करें तो स्टूडंट्स इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। आपके लिए समय बहतरीन रहेगा। कॉंसेंट्रेशन अच्छी रहेगी। ये समय जम कर पढ़ाई करने का है। अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए, अपने टार्गेट सेट करें और उस और पूरी लगन से बढ़े, काम्यावी मिल कर ही रहेगी। अगर स्वास्त की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो इस समय में आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा। मानसीक परिशानिया नहीं रहेगी, अच्छे स्वास्त के लिए अच्छा रूटीन बनाए, और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रहे सके, अपने स्वास्त के अनुसार अच्छा डायेट प्लान बनाए, और उसे अच्छे से निभाए, योगा करे, प्रानयाम करे, सु चंदर राशी पर आधरित है, लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच् अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता ह और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तर के में डोर के सामने ही जूतेया चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे, और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बह दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चपके उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चपके उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखे पूरी तरे से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे. साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिडशेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इस से आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकड़ी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकड़ी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवा प्रवाब